हेलो फ्रेंड्स, डो जोन्स में एक अच्छी खासी गिरावट, लगभग तीन परसेंट की गिरावट जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, थाउजेंड पॉइंट्स यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया। और अगर हम बात करें यहाँ पर नैस्डैक, ओके, यहाँ पर इसे भी देख लेते हैं नैस्डैक को, तो आपको पता चलेगा यहाँ पर लगभग चार परसेंट की यहाँ पर गिरावट होती हुई नजर आई। ओके, और इसे देख के, इस गिरावट को देख के जो यहाँ पर दिखाई दे रही है, लोग अलग-अलग क्वेश्चंस यहाँ पर पूछते हुए नजर आ रहे हैं, लोग यहाँ पर घबराते हुए नजर आ रहे हैं, लोग यहाँ डरते हुए नजर आ रहे हैं कि जब मंडे को मार्केट यहाँ पर ओपन होगी तो एक गैप डाउन ओपन होता हुआ दिखाई देगा और उस केसेस में हम यहाँ पर क्या करें, क्या मार्केट ने जो ये रैली दिखाई थी ये एक फेक रैली है? तो उसी चीज से रिलेटेड मैं यहाँ पर आपको यहाँ पर जवाब देने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे कि एग्जैक्टली मार्केट में क्या चल रहा है और क्या हो सकता है। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा INVESTFOREVER चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि वीडियोस मिले। बहुत सारे वीडियोस देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, रिक्वेस्ट करूंगा एक सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाना, और बल्कि कुछ ना कुछ ऐसी वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव मिल सकती है कि जिससे आपकी लाइफ चेंज हो जाए। एज वेल एज यहाँ पर दूसरा चैनल है उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए अगर आप पुराने भी हमारे सब्सक्राइबर्स हैं तब भी। तो डो जोन्स में यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दी, नैस्डैक में यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दी। क्यों होती हुई दिखाई दी उस चीज के रिलेटेड सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर गूगल पे जाता हूँ, डो जोन्स देखता हूँ, यहाँ पर एक अच्छी खासी लगातार फॉल्स आता हुआ दिखाई दिया, फॉल आता हुआ दिखाई दिया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं here is what to do as market rally feels Powell's pain. तो पावल्स पेन मतलब यहाँ पर फेड के चेयरमैन है पावल्स, ओके, इन्होंने एक कमेंट्री देते हुए नजर आए कि यहाँ पर जो इन्फ्लेशन है वो आगे चल के और बढ़ सकती है और लगभग दो एक, एक से दो साल तक, लगभग 2024 तक ये इन्फ्लेशन को डाउन करने में डाउन किया जा सकता है, बट दो साल एटलीस्ट यहाँ पर लगने वाले हैं। तो एक ऐसी न्यूज आई और न्यूज आती साथ ओके मार्केट यहाँ पर क्रैश होती हुई दिखाई दी और अच्छा खासा यहाँ पर MARKET CRASH होती हुई दिखाई दी। बट कुछ पॉजिटिव यहाँ पर डेटा भी यहाँ पर आते हुए दिखाई दिए थे। यहाँ पर अगर आज दे रखा होगा तो, तो डेटा क्या आते हैं, डेटा ये थे कि जो इन्फ्लेशन थी as compare to June, okay, जुलाई में यहाँ पर थोड़ी सी कम होती हुई दिखाई दी, 6.8 से 6.02% होती हुई दिखाई दी। ओके, काफ़ी सारी पॉजिटिव चीज़ें भी दिखाई दी। बट यहाँ पर जब अनसर्टेनिटी आ जाती है, लोग जब डरने लग जाते हैं, ओके, तब मार्केट में इसी तरीके का एक गिरावट होती हुई नजर आती है। तो ऑब्वियस सी बात है, और एक बहाना चाहिए होता है या किसी भी चीज को यहाँ पर गिरने के लिए।
लगातार यहाँ पर हम देखा था कि मार्केट एक अच्छे खासे बुल रन में यहाँ पर चली थी। बुल रन में चलने के बाद इसने एक टॉप बनाया। टॉप बनाने के बाद यहाँ पर मार्केट गिरती हुई नजर आई। तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूँगा कि जब यहाँ पर डो जोन्स गिर रहा था, ओके, ऐसी मैं अपने निफ्टी की बात करेंगे, बट जब यहाँ पर से मार्केट गिर रहा था तो क्या मार्केट लगातार गिर रहा था? फिर आप ये बताइए कि लगातार मतलब यहाँ से एक साथ मार्केट गिरा और सीधे यहाँ पर आ गया, क्या ऐसे आता हुआ दिखाई दिया मार्केट? बिल्कुल भी नहीं। आंसर इज नो. क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे जब मार्केट यहाँ पर आ, से गिरा, ओके, गिरने के बाद क्या हुआ, ऊपर गया था, इसे रिट्रेसमेंट कहते हैं। फिर थोड़ा सा यहाँ से फिर नीचे गिरा, फिर एक साथ भागता हुआ नजर आया था। तब आप यहाँ पर क्या सोच रहे थे? यहाँ पर तो क्या सोच रहे थे? आप सोच रहे थे मार्केट रिवर्स हो गया, सोच रहे थे कि नहीं यहाँ पर मार्केट रिवर्स हो गया, मार्केट ऊपर जाएगा, बट क्या हुआ, यहाँ पर मार्केट रिवर्स नहीं हुआ, फिर नीचे आ गया, फिर ऊपर गया, आप सोचने लगे ठीक है रिवर्स हो गया, बट फिर दोबारा एक चकमा दे दिया, नीचे गया, ओके, नीचे जाने के बाद आप कह रहे हो हम तो फंस गए दोबारा। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने यहाँ पर ले लिया, आप लोगों ने यहाँ ले लिया, आप लोगों ने यहाँ पर ले रखा था माल। इसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, फिर मार्केट ऊपर गई, फिर आप खुश होने लग गए कि मार्केट ऊपर चली गई, ओके, फिर मार्केट अब ऊपर जाएगी। तो इसके बाद क्या हो गया, दोबारा यहाँ पर मार्केट ने आपको एक झटका दे दिया और फिर यहाँ पर फाइनली एक क्या बना, यहाँ पर एक बॉटम बनता हुआ नजर आया। ओके, ये है बॉटम, इसके आगे नीचे मार्केट जब अगर कुछ गलत हो जाता है तो जाइए तो कह नहीं सकते, अदरवाइज मार्केट यहाँ से नीचे नहीं जाने वाली। फिर क्या हुआ, फिर यहाँ से मार्केट थोड़ी सी ऊपर गई, थोड़ी सी फिर नीचे आई, ओके, फिर आप सोचने लग गए कि मार्केट अब नीचे जा रही है, ओके, अब फिर दोबारा इसका लो तोड़ेगी, बट मार्केट ने फिर यहाँ पर आपको, आपको दोबारा गलत साबित किया, फिर एक तेजी होती हुई दिखाई दी और तेजी के बाद अब मार्केट क्या हो रही है, गिर रही है। तो मेरा आप क्वेश्चन ये है, जब मार्केट यहाँ से सीधे यहाँ से जब नीचे गई फिर ऊपर गई, जब आपके अकॉर्डिंग मार्केट चली नहीं रही और मार्केट अपने हिसाब से चलती है, जो आप सोचते हैं बिल्कुल उसके अगेंस्ट चलती है, तो आपको क्यों लग रहा है कि मार्केट यहाँ पर जाने के बाद मार्केट दोबारा यहाँ पर आ जाएगी? तो आंसर इज नो, मार्केट यहाँ पर नहीं आने वाली, मार्केट दोबारा ऊपर जाएगी और इस लेवल को भी क्रॉस करके और ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। यहाँ पर जो गिरावट थी वो गिरावट होली, ओके, और थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, उसके लिए मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ क्या कहाँ गिरावट हो सकती है, तो उससे रिलेटेड बातें कर लेंगे फिर। तो देखिए सपोर्ट नजर आता है ये वाला डो जोन्स में, ओके, शायद यहाँ पर थोड़े से 200 पॉइंट की और गिरावट होगी और उसके बाद चीजें दोबारा चलती हुई नजर आएगी, ओके, एक आध पॉइंट, एक आध दिन की गिरावट और यहाँ पर कंसोलिडेशन और फिर दोबारा इस बॉक्स में आके चीजें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी और इस लेवल को निकालना इसके लिए जरूरी रह जाएगा। तो ये हो गया डो जोन्स के बारे में, सेम नैस्डैक के बारे में। अब बात कर लेते हैं हम इंडियन मार्केट की। अब यहाँ पर इतनी मार्केट गिरी है तो ऑब्वियस सी बात है मार्केट में अनसर्टेनिटी है, लोगों को लग रहा है कि मार्केट गिरती हुई नजर आएगी। तो सबसे पहले कुछ टाइम पहले भी डेटा दिखाया था, अगेन मैं अगर आपको बताऊँ तो वो डेटा के हिसाब से यहाँ पर इन्फ्लेशन वहां पर आ जाएगी, यूएस में आ जाएगी या डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में आ जाएगी, बट भारत में उसके चांसेस जीरो परसेंट है, वो भी आप यहाँ पर जानते हैं। जब भारत में जीरो परसेंट है तो केवल इसका इफेक्ट आएगा और कुछ नहीं आएगा। इफेक्ट ऑब्वियसली बात है, जब यहाँ पर सब दूसरे कंट्रीज में यहाँ पर इन्फ्लेशन आएगा तो कोशिश करेंगे यहाँ पर लोग कि बाहर की चीजें ना खरीदी जाए, बाहर से यहाँ पर कुछ ना लिया जाए, तो वही होता हुआ नजर आएगा। तो इस केसेस में इफेक्ट जरूर पड़ेगा, बट भारत कोलैप्स हो जाएगा ये बिल्कुल नहीं होने वाला, सबसे पहली बात। तो हमारे लिए पॉजिटिव फैक्टर है, क्यों? क्योंकि वहां पर जब एक साथ मार्केट भागने लग जाएंगे तो इंडियन मार्केट ऑब्वियस सी बात है फिर दोबारा भागती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर हम एक बार एफ I D S का डेटा देख लेते हैं तो आपको थोड़ा सा और चीजें यहाँ पर समझ में क्लियर होती हुई नजर आएगी। तो आप यहाँ पर देखिए एफ आई इक्यावन लाख इक्यावन करोड़ रुपए के आसपास बेचा था, इसके अगेंस्ट में डी I S ने फिर दोबारा खरीद लिया। तो सबसे पॉजिटिव बात तो यही है कि एफ I ने पूरे यहाँ पर साल में एक आध बार बेचा है, बाकी यहाँ पर अच्छा खासा केवल बाइंग और बाइंग और अगस्त में केवल बाइंग करी है, तो एक पॉजिटिव फैक्टर है। मतलब अठारह हजार करोड़ के आसपास, टू बिलियन डॉलर के आसपास ज्यादा यहाँ पर ये इन्होंने खरीद लिया है और लगभग एक बिलियन से कम यहाँ पर इन्होंने बेचा है। अब बात करते हैं गिरावट की, तो देखिए इंडियन मार्केट में अगर ये गिरावट होती है ओके, तो सबसे पहले तो सपोर्ट यहाँ पर है सत्रह हजार चार सौ बहत्तर, बट गैप डाउन ओपन होता हुआ दिखाई देगा तो एक सपोर्ट और नजर आता है जो यहाँ पर आ, कुछ दिन पहले एक गिरावट हुई थी, तो वो गिरावट क्या थी, ये थी ओके। तो सत्रह हजार जो ये लेवल है ना, आ, कितना लो सत्रह हजार तीन सौ पैंतालीस, तो कोशिश हो सकता है कि मार्केट में ये गिरावट हो सत्रह हजार तीन सौ पैंतालीस पे आए लगभग दो सौ ढाई सौ पॉइंट और उसके बाद चीजें फिर रिकवर होती हुई नजर आए। वो कितना हो सकता है, तो अगर मैं यहाँ से अगर आप लेता हूँ और यहाँ पर देखता हूँ तो गिरावट नजर आती है एक से सवा परसेंट के आसपास की ओके। और अगर ज़्यादा ही गैप डाउन हो जाता है तो ज़्यादा गैप डाउन हो जाता है तो देखिए मार्केट में वहां पर तो तीन चार परसेंट मार्केट गिरी थी, यहाँ पर ये सपोर्ट सबसे बेहतरीन सपोर्ट है जो कि दो परसेंट के आसपास का है, 2.25% के आसपास का है, तो सत्रह हजार एक सौ चौवन का लेवल हो सकता है कि आता हुआ दिखाई दे। तो सत्रह हजार एक सौ चौवन तक के लेवल के लिए तैयार रहिए, इससे ज्यादा गिरावट नहीं हो रही और यहाँ से केवल रिवर्सल है। और जैसे कि मैंने वहां पर भी बताया था डो जोन्स के मामले में, तो यहाँ पर आप समझ जाएंगे कि देखिए जब यहाँ पर लगातार कोई गिरावट नहीं हुई, यहाँ पर आप देखेंगे ये गिरावट होती हुई दिखाई दी, फिर एक दोबारा मार्केट भागती हुई दिखाई दी, फिर आप सोच रहे थे मार्केट भागेगी बट नहीं, फिर मार्केट गिर गई ओके, फिर भागी, फिर थोड़ी सी यहाँ पर गिरी, फिर सोचने लग गए कि मार्केट और ज़्यादा गिरेगी बट मार्केट फिर भाग गई। तो जब इस तरीके से यहाँ पर चलता है, आपके बिल्कुल अगेंस्ट में चलता है वो मार्केट दिखा देता है। तो हमें अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ रहा है, यहाँ पर होता हुआ नजर ये आ रहा है कि मार्केट ने एक यहाँ पर तेजी करी ओके, और तेजी करने के बाद ओके बीच बीच में भी आप देखेंगे यहाँ पर तेजी हुई थी तो यहाँ पर गिरावट हुई, यहाँ तेजी हुई, फिर यहाँ पर एक छोटी गिरावट हुई, यहाँ पर तेजी हुई, एक यहाँ पर गिरावट होती हुई दिखाई दे रही है ओके। और उसके बाद ये केवल क्या होता है, मार्केट का रिट्रेसमेंट होता है। ये रिट्रेसमेंट के बाद चीजें फिर निकलती हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पर जैसी ये सारी की सारी फेड की मीटिंग्स वगैरह ये सितंबर में होनी है, एक बार ये खत्म हो जाए ओके तो शायद एक महीने प्रेशर में रहेगा, इसी रेंज में चलता रहेगा और उसके बाद दोबारा मार्केट यहाँ पर चलना शुरू हो जाएगा। तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, चीजें कहाँ जानी है लॉन्ग टर्म के व्यू से वो आप यहाँ पर समझ गए हैं। मार्केट एकदम बेहतरीन है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, सब कुछ यहाँ पर अच्छा नजर आता है। तो बाइंग से वीडियो अच्छी लगे आपको तो यहाँ पर लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि इस तरह की वीडियो मिलती रहे। So thank you so much, God bless.